सलाम भाइयों, सलाम। Welcome to Cricket Aur Paisa. ये वीडियो है न्यूजीलैंड की टी ट्वेंटी कंपटीशन की, जिसका नाम है सुपर स्मैश। जी हाँ, सुपर स्मैश जो है काफ़ी अरसे से हो रहा है, बिग बैश के बाद ये शुरू हो गया था, लेकिन कभी भी इसको लाइमलाइट नहीं मिल सकी। लेकिन पिछले साल से इनको अकल आ गई, अकल के नाखून ले लिए कि फंटर जो है वो रात तीन बजे नहीं उठेगा, रात चार बजे नहीं उठेगा। कई फंटर जो है मैंने देखे हैं, ख़ास तौर पर इंडियन फंटर, जो कि सुबह छः बजे उठ जाते हैं। हाँ जी, छः बजे उन्होंने उठना ही उठना है, धंधे पे जाना उन्होंने आठ बजे, उन्होंने छः बजे उठना ही उठना, या कई पाँच बजे भी उठते होंगे। वो ये मैच नहीं छोड़ते, वो करते ही करते हैं। एक तो वीडियो बनाने का मकसद ये है, दूसरा होश के नाखून ये लिए कि साढ़े नौ बजे मैच रखा, जब ज़्यादातर ऑफिसेज ओपन हो जाते हैं। इंडिया बैटिंग हब है पूरी दुनिया का, जितनी क्रिकेट पे इंडिया से बैटिंग होती है पूरी दुनिया में कहीं नहीं होती है। तो इंडियन टाइमिंग को अगर आप फॉलो नहीं कर रहे थे तभी आप इतने सालों से मार खा रहे हैं। लेकिन पिछले साल से आपने थोड़े से टाइमिंग बेहतर की, इस साल और बेहतर किए, तो उसकी वजह से अब फंटरों का ध्यान सुपर स्मैश पर भी होता है कि भाव आ रहा है तो कौन जीतेगा, क्योंकि फंटर का काम है पैसा बनाना उसने। अब वो फुटबॉल से बनता है, वो टेनिस से बनता है, या वो किसी भी चीज़ से बनता है, उसका काम है बैटिंग करके पैसा कमाना। तो उसको मैच की दिक्कत कोई नहीं होती है कि सुबह नौ बजे या रात नौ बजे कोई मैच नहीं हो रहा, वो दुबई के मैच पे बैठ जाएगा, वो यूरोपियन क्रिकेट पे बैठ जाएगा। क्रिकेट के असल फंटर जो हैं उनको चाहिए कि वो सिर्फ मौके की तलाश में रहें, मैच की तलाश में ना रहें। हर मैच में मौके की तलाश में रहें। ये मेरी बात याद रखिएगा, मैं हमेशा कहता हूँ मैच शुरू होने से पहले वीडियो देख लिया करें। चलते हैं सुपर स्मैश की तरफ। न्यूजीलैंड का जो बेसिकली इस वक्त पूरा शेड्यूल है ना न्यूजीलैंड टीम का, वो पाकिस्तान में है, उसके बाद उन्होंने डायरेक्ट फ्लाई कर कर इंडिया जाना है। तो बड़े प्लेयरों को अगर आप कहें सुपर स्मैश में आप देखेंगे तो वो नहीं होने वाला, ठीक है, क्योंकि कई प्लेयर टी ट्वेंटीज़ के लिए कॉल भी किए जाएंगे, तो ये सुपर स्मैश में ऊपर नीचे लगा रहेगा। ये आप लोगों ने पहली चीज़ देखनी है कि कौन से प्लेयर आपको अवेलेबल है। अभी तक इनका एक ही मैच हुआ है और इस मैच का अगर हम स्क्वाड निकाल के देखें तो दोनों टीमों पे हम बात कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे स्क्वाड कहीं पर भी नहीं आ रहा। इस वजह से हमें थोड़ा डिग डाउन डीप करना पड़ेगा। जैसे से हमेशा सिखाता हूँ कि क्रिकेट जो है वो पढ़ लिख के करो। स्टॉक मार्केट है ना, तो घर में एक अखबार लगवा लो जिसमें स्टॉक मार्केट का सबसे ज़्यादा डिटेल आती हो, ठीक है, अगर आप स्टॉक मार्केट के अंदर हो। अगर आप क्रिप्टो के अंदर हो तो क्रिप्टो के इन्फ्लुएंसर ढूंढो जिनसे आप पढ़ सको, समझ सको। कुछ ऐसी वेबसाइट्स भी हैं दुनिया में जो सच बोलती हैं, उनकी तलाश करो।
तो मैं अपने यंग इन्वेस्टर चैनल के ऊपर भी ये चीज़ें जो है वो अब पोस्ट करने लगा हूँ कि भैया पैसा कैसे कमाया जाए। पैसा हम नहीं कमा पा रहे, बड़ी टेंशन है, बड़ी प्रॉब्लम है, तो वो चैनल है दी यंग इन्वेस्टर। जी हाँ, हिंदी के अंदर है, जिसमें क्रिप्टो की हर चीज़ और ये पैसा कमाने की, रियल इस्टेट की, आप बिजनेस बोलें, आप वहाँ पे पोस्ट होने वाले हैं। हर कारोबार के बारे में आपको वो नॉलेज दूंगा कि आप वाकई कहेंगे कि मज़ा आ गया। आज तक किसी यूट्यूब चैनल पे ऐसा सुनने को कुछ नहीं मिला। नॉर्दर्न डिस्ट्रिक्ट बारिश की वजह से चौदह ओवर का मैच हुआ और उसके अंदर जो है वो डिस्ट्रिक्ट की टीम की अगर हम देखें, अगर यही हम लाइनअप देखें, खाली इसी पे बात कर सकते हैं हम क्योंकि हमारे पास स्क्वाड नहीं दिए गए हुए। तो यहाँ पर इनके क्लार्क बैट्समैन है, टिम स्टीफर्ट जो कि सीपीएल में टीकेआर की तरफ से खेलते हैं काफ़ी अरसे से। फिर जीत रावल, जीत रावल इनके एक ऐसे बैट्समैन है जो कभी भी हमें न्यूजीलैंड टीम में आते दिख सकते हैं, कभी भी अपनी जगह अगले दो साल बाद आप जीत रावल को अच्छी तरह पहचान जाएंगे कि जीत रावल है कौन। जो कार्टर, फिर मिचेल सेंटनर, चेन्नई सुपर किंग, यहाँ पे बहुत बड़े मतलब के नाम है इस टीम के अंदर और मार्केट लोड इनको ले बैठा हुआ है। नौ विकेटों से कैंटबरी जीता है, नौ विकेटों से। तो आप ये हिसाब लगा लें कि बड़ी मूर्तियों को लोगों ने ढूंढना है सुपर स्मैश में। अब ये वीडियो डालने का असल मकसद बताने लगा हूं कि इसके अंदर फेवरेट टीमों ने चुदना ही चुदना सुपर स्मैश में। फेवरेट टीमों ने क्या करना है भैया, उन्होंने अपनी गांड फड़वानी ही फड़वानी है। उसकी रीज़न ये है कि न्यूजीलैंड के सारे प्लेयर इस वक्त इंटरनेशनल ड्यूटीज़ में बिजी हैं, पाकिस्तान में बिजी हैं, उसके बाद वो इंडिया जा रहे हैं, तो आपको प्लेयर्स कम मिलेंगे, मूर्तें कम मिलेंगी। और जहां पर भी एक दो मूर्त होगी टिम स्टीफर्ट जैसी या मिचेल सेंटनर जैसी, वो टीम लौड़े लग जाएगी। ये मैं आपको क्लियर कट बता रहा हूँ। दूसरी टीम का भी हम यहाँ पे एक और मूर्त नजर आई है हमें, स्कॉट कोगिलन, तो ये भी एक इंटरनेशनल प्लेयर हैं जो कि खेलते हैं, वॉकर, प्रिंगल, तो बहुत बड़ी टीम आ रही है आज नॉर्दर्न डिस्ट्रिक्ट। कैंटबरी की बात की जाए तो इसमें हमें अगर प्लेयर देखें, चैड बॉयज, मैथ्यू, लियो, कैचफेल्टर, ये जितने प्लेयर पढ़ ले, मैकेंजी, नुटल, टॉड एस्टल के अलावा सबको कोई नहीं जानता। अब ये मैं आपको बता रहा हूं कि बड़ी टीम ने लौड़े लगना है इस टूर्नामेंट में, इसीलिए ये वीडियो बना रहा हूं। ये एक ऐसी वीडियो है, लोगों का ध्यान बिग बैश की तरफ है, आपका ध्यान यहाँ होना चाहिए। साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि आपको इसके भाव सारे अवेलेबल है, कैंटबरी ऑकलैंड, ठीक है, उसके बाद ये यहाँ पर Central district वेलिंगटन, ये सारे ये सुपर स्मैश का आपको नज़र आ रहा है बाकायदा साइड पर हमारी वेबसाइट के ऊपर, और यहाँ पर ये तीन मैच भी नज़र आ रहे हैं, उनका भाव भी क्लिक करना है आपने, और वेबसाइट आपको मिलेगी नीचे दिए गए नंबर पे। कमेंट में जाएं, सबसे पहला कमेंट पढ़ें, पिंड हुआ होगा Cricket Aur Paisa चैनल का, वहाँ पर जाएं, वहाँ पर आपको आईडी नंबर पे अवेलेबल हो जाएगा। इंडिया वाले इंडियन नंबर पे चले जाएं, इंटरनेशनल वाले इंटरनेशनल पे चले जाएं। हम हर बंदे को आईडी जो है वो प्रोवाइडेड है। सुपर स्मैश में भी पांच आईडी हैं, जब मर्जी खेलते फिरो। अच्छा जी, अब हम दूसरी टीमों की अगर हम बात करें तो वो अब कैसे करेंगे, हम हम जाएंगे उनके पुराने सीज़न में। जी हाँ, हमने बात कर ली दो टीमों के ऊपर अभी इस वक्त, और वो है कैंटबरी और एक नॉर्दर्न। ठीक हो गया। अब हम बात करेंगे वेलिंगटन और कैंटबरी की, और ये याद रखें कि इनका स्क्वाड नहीं है, 2021 की बात कर रहे हैं हम। अब हम मैंने जो बात की है ना मूर्तों वाली, वो यहाँ पर भी अगर पिछले साल कुछ नज़र आ जाए, क्योंकि पिछले साल से इन्होंने कुछ बदला था, देखते हैं अभी। बड़ी टीम है वेलिंगटन, फिन एलन मेरे फेवरेट बैट्समैन सभी जानते हैं, अब तो आरसीबी भी जानने लग गई है। और यहाँ पर बाकी बैट्समैन की अगर प्लेयर की बात की जाए तो हिमिश बेनेट के अलावा हमें कोई बेन सीयर्स और हिमिश बेनेट, आप कह लें कि दो बड़े नाम यहाँ पर हमें नज़र आते हैं, दो मूर्तें। दूसरी टीम के पास कितनी मूर्तें अभी तक मैंने देखा नहीं कौन जीतेगा, लेकिन अभी मैं जहाँ कैंटबरी, इसके बारे में हम बात कर चुके हुए हैं। तो ये छोटी टीम है कैंटबरी, यहाँ पर हमें मैट हेनरी बड़े प्लेयर नज़र आते हैं। देख लें पिछले साल क्या था ना, क्योंकि पिछले साल की टीम है। तो यहाँ पर जीतना जो है वो अब वेलिंगटन, यस वेलिंगटन जो है यहाँ पे जीती है, क्योंकि पिछले साल का मैं इसकी परवाह नहीं करूँगा, क्योंकि इस साल न्यूजीलैंड ड्यूटी पर है पाकिस्तान और इंडिया की। तो इस साल जहाँ पर मूर्तें होंगी वो टीम जो है आपने उसकी हार लगानी है। जैसे ही प्लेइंग इलेवन आए, प्लेइंग इलेवन देखें, जहाँ पे मूर्त नज़र आए या मूर्तें ज़्यादा नज़र आए, उसकी टीम की हार लगा के आपने बैठनी है सुपर स्मैश के अंदर। ये पिछले साल का है, क्योंकि पिछले साल न्यूजीलैंड कहाँ पर थी कहाँ पे नहीं, उसका नहीं, इस साल वो पाकिस्तान और इंडिया की ड्यूटी पर है। अभी वेलिंगटन की हमने देख ली टीम कि इसके अंदर फिन एलन जो है शायद हमें टी ट्वेंटीज़ पे जाते नजर आए, लेकिन अभी फ़िलहाल खेलेंगे। ज़्यादातर प्लेयर यही होने वाले हैं, हमेश बेनेट भी शायद हमें नज़र आने वाले हैं। तो वेलिंगटन की टीम जो है वो उसमें दो मूर्तें हमें बड़ी नज़र आती हैं। अब ये कल देखना पड़ेगा वेलिंगटन का जो नेक्स्ट मैच है किसके साथ है और उसके अंदर कितनी मूर्ति है, ये आपने देखना है, उसके बाद आपने बैटिंग कर देनी है। Otago one of my favourite teams super smash के अंदर, और वो अभी हम हमेश ओटोगो रदरफोर्ड यहाँ पर नज़र आते हैं। न्यूजीलैंड से कभी खेलते थे ये, लेकिन उसके बाद इनको पता नहीं क्या हो गया, लेकिन इधर बयासी रन ठोके हुए हैं इन्होंने। नील ब्रूम बड़ी मूर्त नज़र आते हैं रदरफोर्ड के बाद। उसके बाद हमें यहाँ पर ये पिछले साल का भैया, ये इस साल का नहीं है, ये याद रखिएगा।
तो जो मैंने आपको बताई है टेक्निक उसको नहीं भूलना। यहाँ पर जो है वो, वो Central डिस्ट्रिक्ट्स है और फिर इनके पास Ben Wheeler, Tom Bruce, Tom Bruce और कोई इतनी बड़ी मूर्त नहीं है, लेकिन इन्होंने मेरा ख्याल 114 मारा तो गांड ही फाड़ दी होगी रेक्स ने छप्पन ने। हाँ जी, उन्होंने एक सौ चौरासी किया, उन्होंने उन्नीस ओवर में एक सौ पचासी Central डिस्ट्रिक्ट ने चेज कर ली है। तो ये जो मैच होगा ना, एक सौ अस्सी बड़ी टीम ने किया होगा और फिर छोटी टीम के छोटे छोटे बैट्समैन जब कूटेंगे तो मज़ा आ जाएगा सुपर स्मैश का, और उस घोड़े का भी और उस जीत का भी। इसलिए सुपर स्मैश नहीं भूलना भैया, ये याद रखिएगा, सुपर स्मैश नहीं भूलना आपने। अब Central डिस्ट्रिक्ट तो हो गया, यहाँ पे कैंटबरी भी हो गया, नॉर्दर्न ओटागो भी हो गया, तो तकरीबन हमारी सारी नॉर्दर्न डिस्ट्रिक्ट जो है उसको भी देख लेते चलते चलते। ठीक हो गया। अभी मुझे एक टीम है ऑकलैंड, वो नहीं नज़र आ, ये आ गई ऑकलैंड। हाँ जी, बहुत मार्केट लोड रहता है ऑकलैंड पे, ये याद रखिएगा। अच्छा जी, यहाँ पे ओटोगो का मेरा ख्याल स्क्वाड देख चुके हैं। और यहाँ पर अगर बात की जाए टिम स्टीफर्ट और वो नॉर्दर्न डिस्ट्रिक्ट का वही स्क्वाड है तकरीबन। कॉलिन डिंग्रोम नहीं नज़र आएंगे क्योंकि बिग बैश पे हैं और इनके बाद मूर्तें हैं और ये हम देख चुके हैं, बाकी वही टीम है। तो सारी टीमें हमारी हो गई हैं सुपर स्मैश की। सिंपल सी बात आखिरी यही है कि भैया आपने जो पैसे हैं वो उधर लगाने हैं जहाँ पे बड़े प्लेयर नहीं मतलब कि बड़े प्लेयर हैं उस टीम के अंदर, और आपने उसकी टीम की हार लगानी है। मूर्ते मैं हमेशा बोलता हूँ, मूर्ते जहाँ पर हों आपने उसके उल्टा लगाना है सुपर स्मैश के अंदर, क्योंकि यहाँ पर आपको बड़े बड़े कमाल मैचेस जीतने को मिलने वाले हैं। इसीलिए ये वीडियो बनाई थी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और प्रॉफिट अगर बने सुपर स्मैश में तो कमेंट भी कीजिएगा। खुदा हाफिज़।